हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं uterus के बारे में, ठीक है, जिसको हम वुम्ब या हिस्ट्रा भी बोलते हैं। तो आ, डरो मत, ठीक है, <laughs> ये है काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, एक ही पेज में मैंने कवर कर रखा है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, आप मल्टीपल पेजेस ना बना के एक सिंगल पेज में उन्हें नोट डाउन करें, ताकि जब आप रिवाइज रिविजन कर रहे हो या रिवाइज कर रहे हो, ठीक है, तो आपको ईजी पड़े वो सब याद करने के लिए, ठीक है। तो इसलिए आप भी एक काम करो, अभी ए फोर साइज़ पेपर निकालो एंड जैसे जैसे मैं बोलते जा रहा हूँ आप वैसे वैसे लिखते जाओ, ठीक है, तो आपका भी प्रिपेयर हो जाएगा ये। तो स्टार्ट करते हैं। एंड हाँ, आपके लिए साथ में बीच में uterus भी बनाया मैंने, ये देखो, ये देखो, ठीक है, तो ये uterus भी प्रेजेंट है, तो इसको भी देख के हम समझ, समझते रहेंगे कि कौन सी पार्ट कहाँ पे है, कौन सी आर्टरी कैसे कैसे आ रही है। क्लियर। तो सबसे पहले देख लेते हैं uterus के बारे में। तो uterus क्या है, ठीक है, the hollow inverted pear shaped muscular organ, ठीक है, क्या है, एक हॉलो है, हॉलो है और इन्वर्टेड पियर, पियर होता है जो, उसको इन्वर्ट कर दो, उल्टा कर दो तो क्या होगा, वैसा एक मस्कुलर ऑर्गन है इन ए वुमेन्स पेल्विस, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, uterus. And where a foetus develop, ठीक है, यहाँ पे एक फीटस है आपका जो न्यू बॉर्न जो बेबी है अंदर, ठीक है, तो वो डेवलप होता है एंड ग्रो करता है। And its function is to nourish, ठीक है, नरिश करने का function, and house a fertilized egg until the foetus is ready to be delivered, ठीक है, तो ये उसका काम है uterus का। अब इसका एक एक पॉइंट बाय पॉइंट देखेंगे, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसको मैं बड़ा कर दूँ, ओके, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया है, सबसे पहले इसकी लोकेशन देखेंगे। अब लोकेशन में देखो क्या है, बिटवीन ब्लैडर एंड रेक्टम, ठीक है, जैसे कि आप इमेज यहाँ पे देख पा रहे हो, तो ये कहाँ पे प्रेजेंट है, आगे से इसके क्या है, यूरिनरी ब्लैडर है, और इसके पीछे क्या है आपका रेक्टम है, तो इसका लोकेशन कहाँ है, बिटवीन ब्लैडर एंड रेक्टम। अब इसकी साइज़ के बारे में बात कर लेते हैं। तो साइज़ में क्या है, आपकी जो लेंथ, ब्रेथ और आपकी थिकनेस कितनी है, तो इजी इसको याद कैसे कर सकते हैं, three to one inches, three to one inches, या तो इसको आप सेंटीमीटर्स में करेंगे तो seven point five centimetre, five centimetre and two point five centimetre, क्योंकि वन इंच कितना होता है, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है, तो आप इससे मल्टीप्लाई करके कर सकते हैं याद, या तो ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो लोकेशन और साइज़ देख लिया हमने। अब बात करते हैं एट्रियल सप्लाई की, ठीक है। एट्रियल सप्लाई मतलब उसमें कौन सी ब्लड वेसल्स आ रही हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके, तो वो दो होती हैं, एक आपकी यूट्राइन आर्टरीज होती हैं, ठीक है, यूट्राइन आर्टरीज, और दूसरी होती है आपकी ओवेरियन आर्टरीज, ठीक है, यूट्राइन आर्टरीज और ओवेरियन आर्टरीज। एंड आपकी जो uterine artery है, ठीक है, ये क्या है आपका, ये branch of the anterior division of the internal iliac artery, ठीक है। हमने जब इलियक आर्टरीज पढ़ रहे थे, हमने एक्सटर्नल, हमने एक्चुअली एक्सटर्नल इलियक आर्टरी के बारे में पढ़ा है, जिसके वो फीमोरल आर्टरी बन जाती है, ठीक है, फिर वो आपके लोअर लिम्ब में जाती है। पर जो इंटरनल इलियक आर्टरी थी उसकी एक ब्रांच है एंटीरियर डिवीजन की, कौन सी, uterine artery. और अगर इसको थोड़ा इमेज में देखें हम लोग यहाँ पे, ठीक है, तो ये कहाँ पे कहाँ पे देख रहे हैं हम, ये देखो, ये रहा ना, आपकी ये uterine artery आ रही है ऐसे नीचे से, फिर ये आपके ऊपर जाके सप्लाई कर रही है आपके आपके uterus को, ठीक है। एंड यहाँ से आ रही है आपकी ओवेरियन आर्टरी, देखो ये वाली, यहाँ से uterine artery आ रही है ऐसे और यहाँ से ओवेरियन आर्टरी ऐसे आ रही है, और ये दोनों फिर यहाँ पे एनास्टोमोसिस कर रहे हैं, ठीक है। तो इस पर एक डिटेल वीडियो, एक डायग्रामेटिकली अच्छी सी डिटेल वीडियो मैं जल्दी लेके आऊँगा। तो अभी के लिए तो इतना ही है कि ओवेरियन आर्टरी यहाँ से आ रही है और आपकी ये आपकी uterine artery आ रही है, ठीक है। तो आपने आर्टरीज भी तो देख लिया हमने। अब बात करते हैं इसकी वेनस ड्रेनेज के बारे में। तो वेनस ड्रेनेज क्या है इसका? आपकी यूट्राइन वेनस प्लेक्सिस, ठीक है, which consist of uterine veins. तो uterine artery से तो यूट्राइन वेन्स से इसका ड्रेनेज भी हो रहा है। नेक्स्ट आता है आपका इसका नर्वस सप्लाई क्या है, ठीक है, इसका इनर्वेशन क्या है। तो इसमें क्या है, nerve derives from the inferior hypogastric plexus, ठीक है, जो आपका इंफीरियर हाइपोगैस्ट्रिक प्लेक्सिस होता है, ठीक है, तो उसमें से जो नर्व्स आती हैं वो इसे सप्लाई करती हैं। और अगर सिंपैथेटिक सप्लाई देखें तो वो T twelve and L one के थ्रू हो रही है, ठीक है। एंड आपकी जो पैरासिम पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई हो रही है वो किससे हो रही है, आपकी एस टू और एस फोर से जो निकलती हैं आपकी नर्व्स निकलती है वहाँ से, तो वहाँ से आपका ये इसको सप्लाई करती है। तो हमने यहाँ पे आपके, ठीक है, आपकी लोकेशन, आपकी हमने साइज़, आपकी आर्टरी सप्लाई, वेनस ड्रेनेज और नर्वस सप्लाई भी देख ली है, ठीक है। अब उसके ऊपर आते हैं, ठीक है। तो ऊपर यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, लेयर्स, इसकी कितनी लेयर्स होती हैं, ठीक है। तो इसकी हमने देखी थ्री लेयर्स होती हैं। एक मिनट थोड़ा इसको ऊपर कर देता हूँ जी। तो लेयर्स में थ्री लेयर्स कौन कौन से हैं आपकी? पहला है एंडोमेट्रियम जो सबसे बाहर वाली लेयर होती है, फिर होती है मायोमेट्रियम और फिर आती है पेरीमेट्रियम, ठीक है। सॉरी सबसे अंदर होती है, ये मैंने उल्टा बोल दिया। तो एंडोमेट्रियम सबसे जो अंदर होती है, ठीक है, जो म्यूकोसल एपिथेलियल लेयर होती है, क्योंकि वहाँ पे आपका एग जाके फर्टिलाइज होगा, मतलब इम्प्लांट होगा, ठीक है, और वहाँ पे उसको न्यूट्रिशन मिलता है, फिर वहाँ पे प्लासेंटा फॉर्मेशन ये सब होती है। एंड मायोमेट्रियम क्या होती है, जबकि बीच में स्मूथ मसल्स होती हैं, ठीक है, जो कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करती हैं। एंड जो पेरीमेट्रियम है वो आपका सीरस लेयर है। और अगर डायग्राम में देख लें, ठीक है, तो देखो ये जो ब्लू से मैंने बना रखी है ना अंदर वाली दोनों साइड, तो ये कौन सी आपकी है, आपकी ये एंडोमेट्रियम है, ठीक है। ये बीच में फिर ये है, ये वाली, ये आपकी मायोमेट्रियम है जो स्मूथ मसल्स हैं। एंड सबसे जो लास्ट में मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर की बनाई है पतली सी, देखो बाहर से दोनों साइड, तो आपकी पेरीमेट्रियम है, ये आपकी सीरस लेयर है, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी पार्ट्स ऑफ द uterus की, ठीक है। अब पार्ट्स में सबसे पहले क्या आती है आपकी पार्ट्स ऑफ the uterus में आती है फंडस। फंडस कौन सा एरिया है आपका, जो आपका ऊपर होगा uterus के, ये देखो, ये देखो कैसे ऊपर को है ना, तो इसके लिए क्या लिख रखा है हमने यहाँ पे, हमने लिख रखा है इसके लिए it is a convex part of the uterus. Convex है देखो, कॉन्वेक्स है ना, ऊपर को ऐसे इसको कॉन्वेक्स ही बोलते हैं, तो आपका कॉन्वेक्स है। And convex part of the uterus above the opening of the uterine tube. Uterine tube बोलो या फेलोपियन ट्यूब, तो यहाँ पे जो इसकी ओपनिंग है इसके ऊपर है ये, देखो इस लेवल से अगर मैं इसको यहाँ पेन रखूँ, ठीक है, यूट्राइन ट्यूब की ओपनिंग किस लेवल पे हो रही है, इस लेवल पे हो रही है, तो इसके ऊपर वाला जो पार्ट है और जो कॉन्वेक्स है उसे हम फंडस कहते हैं, ठीक है। And it is covered with peritoneum, okay, and it is directed forward when bladder is empty. अब मैंने आपको क्या बोला था कि ये ब्लैडर और रेक्टम के बीच में होता है, तो आपको समझो ये आपका, ठीक है, आपका समझो ऐसे बताता हूँ आपको, ये आपका, ये आपका समझो ब्लैडर है, ठीक है, और ये पीछे से आपका रेक्टम है, तो ये कैसा होगा, ये ऐसे को होगा, ठीक है, ऐसे बीच में प्रेजेंट होगा। अगर आप ब्लैडर एम्प्टी है तो ये नीचे को होगा, डायरेक्टेड फॉरवर्ड होगा, इसका जो ये फंडस है ऊपर वाला, तो ये क्या है, डायरेक्टेड फॉरवर्ड। तो अगर ब्लैडर भरा होगा तो ये थोड़ा ऊपर को हो जाएगा, ठीक है, तो यही लिखा है इसमें। नेक्स्ट पार्ट आती है इसकी बॉडी, एंड बॉडी कौन सी होती है आपकी, जो टू थर्ड बनाती है। ये देखो ये मैंने लिखा है ना बॉडी, तो आपका ये पोर्शन, ठीक है, इतना पोर्शन आपका ये आपका बॉडी कहलाता है, और ये टू थर्ड बनाता है uterus का। uterus ये ये है पूरा, ठीक है, ये पूरा uterus है, तो इसका ये जो पार्ट है ये टू थर्ड, इसको बॉडी बोलते हैं, एंड जो वन थर्ड बच गया ये आपका cervix हो गया, ठीक है। तो बॉडी में भी दो सरफेसेस होते हैं, एंटीरियर या उसको वेसिकल सरफेस बोलते हैं, ठीक है। अब एंटीरियर सरफेस मैंने आपको जैसे बताया दोनों के बीच में होता है वो प्रेजेंट, तो एंटीरियर सरफेस मतलब उसका आगे का सरफेस है, ठीक है, जैसे कि आप इमेज देख पा रहे हो, तो इसमें क्या दिखा रहा है आपको, आगे से फ्लैट होता है, ठीक है, आगे से फ्लैट होता है, और ये क्या होता है रिलेशन, इसके आगे क्या है, अब एंटीरियर सरफेस अगर इसका है तो इसके आगे क्या प्रेजेंट होगा, यूरिनरी ब्लैडर प्रेजेंट होगा, ठीक है। एंड इसका जो it forms the posterior या superior wall of the uterovesical pouch. अब ये हम लोग पाउच जब आगे पढ़ेंगे तो हम उसमें देख लेंगे। देखो क्या होता है कि जैसे हम आपको हमने बताया, ठीक है, जैसे आप ठीक है, आप इमेज देखो, ठीक है, अब आप इमेज में क्या देख पा रहे हो कि आपका जो या यूरिनरी ब्लैडर है और आपका जो uterus है, ठीक है, इसके बीच में एक फोल्ड आ गया perioneum का, दिख रहा है। अब ये फोल्ड क्या है, इसको बोलते हैं यूट्रोवेसाइकल पाउच, ठीक है, एक पाउच फॉर्मेशन हो गई है, तो यूट्रोवेसाइकल पाउच फॉर्मेशन हो गई है। तो अब इस पाउच में क्या होता है कि आपकी ये इसका पोस्टीरियर या सुपीरियर वॉल बना दिया इसने आपका बॉडी ने। और अगर हम पोस्टीरियर साइड देखें, अब पोस्टीरियर साइड क्या होता है, देखो आपका कॉन्वेक्स होता है, ठीक है, एंड इसका रिलेशन किसमें है, किससे, जैसे इसका यूरिनरी ब्लैडर से था, इसका था ये आपका टर्मिनल इलियम ऊपर होता है, एंड वहाँ पे आपने हम क्या बोला था, आपकी इंटेस्टाइन्स होती है प्रेजेंट, ठीक है। एंड ये क्या करता है, forms the anterior wall of the recto uterine pouch. अब जैसे हमने ये बात की ना, यूट्रोवेसिकल पाउच। वैसे ही एक पाउच होता है, ये देखो इमेज में पीछे, ठीक है, आपकी दिख रहा है। अब ये क्या है, ये पाउच फॉर्म हो जाता है पीछे दोनों के बीच में, रेक्टम और आपके uterus के बीच में, तो इसका ये एंटीरियर वॉल बना देता है। तो इसका पोस्टीरियर वॉल बनाता है यूट्रोवेसिकल पाउच का, और जो आपका जो पोस्टीरियर सरफेस है या इंटेस्टाइनल सरफेस है, ये आपका इसका एंटीरियर वॉल बनाता है यूट्रो रेक्टो यूट्राइन वॉल का, पाउच का। क्लियर? बहुत ईजी है, इतना कुछ वो नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके लेटरल बॉर्डर्स के बारे में। अब लेटरल बॉर्डर देखो, ये साइड की, ये और ये लेटरल, ठीक है, दोनों लेटरल बॉडी है। अब इस लेटरल में क्या लिखा है, they are rounded and convex, ठीक है, जितने कोई कॉन्वेक्स ही है ना दोनों साइड, तो ये क्या राउंड है और कॉन्वेक्स है। और क्या लिखा है इसके बारे में, it provides attachment to the broad ligament, ठीक है, ये देखो ब्रॉड लिगामेंट दिख रही है आपको येलो कलर में, ये पूरा देखो कहाँ से अटैच्ड है, ये आपकी जो लेटरल वॉल है दोनों साइड ये इससे अटैच्ड है आपकी ब्रॉड लिगामेंट, ठीक है, किससे, लेटरल वॉल से। आ, और आपका क्या दिख रहा है इसमें, cornu of the uterus is present where, ठीक है, यहाँ पे कॉर्नू ऑफ द uterus भी प्रेजेंट होता है। अब कॉर्नू क्या होता है, ये वाला पॉइंट, ठीक है, ये जंक्शन, ये, ठीक है, ये जंक्शन जहाँ पे आपका, जहाँ से आपका ये जो यूट्राइन ये है आपका यूट्राइन ट्यूब है, ठीक है, ये जहाँ पे अटैच्ड होता है ना आपके uterus से और आपके लेटरल वॉल से, तो उसको बोलते हैं कॉर्नू ऑफ द uterus. तो ये, ये प्रेजेंट होता है आपके लेटरल वॉल पे या लेटरल बॉर्डर पे। एंड इस पे क्या लिखा है, क्या लिखा है इस पे, और इस पे इस, इस पॉइंट पे क्या क्या मिलता है वहाँ पे, देखो एक तो यूट्राइन ट्यूब है वो अटैच्ड है, ठीक है, आपका ये दिख रहा है ये वाली जो ओवरी से ये अटैच हो रही है, तो उसका नाम क्या है, लिगामेंट ऑफ द ओवरी, तो ये भी इधर जा रहा है। एंड साथ ही ये ब्राउन कलर का दिख रहा है, ये क्या है आपका, आपका राउंड लिगामेंट। तो तीन चीज़ें वहाँ पे अटैच्ड हो रही हैं, ठीक है, uterine tubes, ligament of the ovary and round ligament of the uterus, ठीक है, अटैच करता है कहाँ पे, कॉर्नो ऑफ द uterus पे। तो ये आ गया हमने, हमने लेटरल बॉर्डर भी देख लिया। अब हम बात करेंगे आपके cervix के बारे में। अब देखो जो cervix है, जो मैंने आपको बताया कि लोअर वन थर्ड आपका, ये देखो डार्क पिंक में, तो ये लोअर वन थर्ड आपका इतना cervix है, ठीक है। अब इस cervix में देखो ये cervix स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, इस पॉइंट से जहाँ पे हमने ब्लैक डॉट बनाया, और इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंटरनल ओस, ठीक है। तो इंटरनल आपका जो यूट्राइन कैविटी है, ठीक है, बॉडी के अंदर आपकी जो यूट्राइन कैविटी, क्योंकि हमने बताया हॉलो ऑर्गन है, तो ये यूट्राइन कैविटी यहाँ इस पॉइंट से आपका इंटरनल ओस से cervix स्टार्ट हो जाता है। फिर आपका ये जो बीच में कैनाल दिख रहा है इसको क्या बोलते हैं, सर्वाइकल कैनाल। अब इस पे ये एंटर करता है आपके वेजाइना में, और वेजाइना में एंटर करने से पहले जो इसका लास्ट पॉइंट होता है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल ओस। तो इस इंटरनल ओस से लेके एक्सटर्नल ओस तक हम इसको क्या बोलते हैं, cervix बोलते हैं।
ठीक है, तो देखो ये लोअर है, ठीक है, सिलेंड्रिकल है, हमने देख लिया part of the uterus and opens into vagina, देख लिया। एंड इसके दो पार्ट होते हैं, supra vaginal part and vaginal part. देखो सुपरा वेजाइनल मतलब ये वेजाइना है, तो इसके ऊपर वाला पार्ट है, तो ये आपका सुपरा वेजाइनल पार्ट है। एंड ये, ये वाला पार्ट, देखो इसको मैं ऐसे कर दूँ, ठीक है, ये, ठीक है, इतना पार्ट, ये छोटा सा पार्ट, ठीक है, क्योंकि ये वेजाइना के अंदर भी है। देखो वेजाइना का यहाँ से स्टार्ट हो गया, लेकिन ये इसके अंदर है, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, आपका वेजाइनल पार्ट है। और इसके जो ऊपर था प्रेजेंट था उसको क्या बोलेंगे, सुप्रा वेजाइनल पार्ट। क्लियर, ठीक है। एंड ये मैंने बता दिया आपको सर्वाइकल कैनाल है, इसमें टू ओपनिंग्स होती है, इंटरनल ओस है, एक्सटर्नल, ये इंटरनल ओस, ये एक्सटर्नल ओस। क्लियर। तो इसमें हमने क्या देख लिया आपके, इसको मैं छोटा कर देता हूँ, तो हमने देख लिया पार्ट्स ऑफ द uterus भी हमने इसमें कवर कर लिया अच्छे से। अब हम बात करेंगे आपकी जो एंगल्स फॉर्मेशन होती है, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ये भी समझना ज़रूरी है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे बात करेंगे एंगल ऑफ आपके जो एंगल्स बनते हैं अलग अलग। तो एंगल सबसे पहला है आपके पास एंगल ऑफ एंटीवर्जन, तो ये कितना है 90 डिग्री। तो इसमें क्या हो रहा है कि देखो आपका जो uterus है, देखो ये uterus है और ये वेजाइना है, तो ये uterus और वेजाइना कैसा प्रेजेंट है आपको थोड़ा एल शेप में दिखाई देगा, क्योंकि ये फॉरवर्डेड होता है, ठीक है, आगे की तरफ होता है, एंड ये थोड़ा नीचे की तरफ ऐसा होता है। तो इसमें क्या होता है कि जो लॉन्ग एक्सिस है आपका uterus का, ठीक है, ये ब्लू लाइन पे, एंड आपका ये long axis of the vagina है, ये रेड लाइन पे, तो ये दोनों क्या फॉर्मेशन कर रहे हैं, एक 90 डिग्री फॉर्म कर रहे हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम, एंगल ऑफ एंटीवर्जन। क्लियर। अब नेक्स्ट क्या है, हमने यहाँ पे देखा एंगल ऑफ रेट्रोवर्जन। अब क्या होता है, कभी कभी जो आपका uterus है ये थोड़ा पीछे को खिसक जाता है। कैसे, अब देखो ये लॉन्ग एक्सिस ऑफ तो ये वेजाइना तो है ही, पर जो ये ब्लू वाला लाइन है, ठीक है, that is the long axis of uterus, ये थोड़ा पीछे का हो जाता है। तो ये 150 से लेके आपका माइनस थर्टी अप कर लो, 30 या 180 तक जा सकता है। तो ये क्या पीछे की तरफ चलेगा, तो ये क्या है, रेट्रोवर्जन, एंगल ऑफ रेट्रोवर्जन। अब नेक्स्ट आता है आपका लास्ट एंगल ऑफ एंटीफ्लेक्शन। अब इसमें क्या हो रहा है, देखो इसमें क्या हो रहा है कि आपका देखो इसमें तीन एक्सिस आ गई हैं। तीन एक्सिस कैसे आ गई, एक तो हम पहले से देखिए ना ये रेड वाली, that is the long axis of vagina, ठीक है, ये देख ली। और एक जो ब्लू वाली होती है, ठीक है, यहाँ पे चेंज हो गई, क्या हो गया यहाँ पे आपकी, ये देखो ये वाली है, ठीक है, ये जो आपकी long axis of the cervix है, ठीक है, इस एंगल पे भी एक ये नीचे को बेंड हो जाता है, ठीक है। अभी तक तो क्या हो रहा था कि लॉन्ग एक्सिस ऑफ uterus ऐसी थी, एकदम सीधा जा रही थी, लेकिन अब एक और पॉइंट से ये बेंड हो गई, ठीक है, एक और पॉइंट से बेंड हो गई है, तो ये क्या बना दिया इसने, ये वाला देखो, तो ये cervix के जहाँ पे आपका यहाँ पे जो एक्सटर्नल इंटरनल ओस होता है, एक्सटर्नल ओस होता है, ठीक है, तो उस पॉइंट से ये आगे को बेंड हो जाता है थोड़ा सा। तो ये क्या है, एक एंगल बनाता है 125 डिग्रीज का, या मतलब आसपास का उसके प्लस माइनस टेन, ठीक है, तो उसका क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ एंटीफ्लेक्शन, ठीक है। तो ये हमने तीन देख लिए एंगल्स। अब इसको छोटा कर देते हैं, ओके, तो अब हम बात करने वाले हैं इसके लिगामेंट्स के बारे में, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है काफ़ी इसको अपने पोजीशन पे फिक्स करने के लिए। अब क्या होता है, देखो इसको हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। एक तो हो गया आपका पेरिटोनियल फोल्ड्स और आपका दूसरा हो गया ट्रू लिगामेंट्स। जबकि पेरिटोनियल फोल्ड्स हैं, क्या होता है ये, क्योंकि perioneum ही है एक्चुअली, तो क्या है, it attach to the body of the uterus, ठीक है। एंड जो आपके ट्रू लिगामेंट्स होते हैं ये अटैच किसमें करते हैं, cervix पे करते हैं। तो ये एक डिफरेंस तो ये तो हो गया, हो गया, ठीक है, uterus पे करते हैं, body of the uterus, and ये अटैच करते हैं अपने cervix ऑफ द uterus. तो सबसे पहले आप पेरिटोनियल फोल्ड्स देख लेते हैं, ठीक है, इसे थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। तो पेरिटोनियल फोल्ड्स में से सबसे पहला आता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, broad ligaments. अब ये broad लिगामेंट हमें अभी अभी यहाँ पे देखे थे, ठीक है, ये जो येलो कलर का यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, येलो कलर का जितना भी पूरा दिख रहा है, ये क्या है, broad लिगामेंट है। तो ये कहाँ से हो रहा है, it extends from sides of the uterus, ठीक है, ठीक है, दिख रहा है ना, साइड्स ऑफ द uterus से हो रहा है, लेटरल बॉर्डर था आपका जो, ठीक है, sides of the uterus to the lateral walls and pelvic floor, ठीक है। तो ये इसका एड ये होता है इसका। एंड इसके थ्री पार्ट होते हैं, ठीक है, थ्री पार्ट कौन से होते हैं, एक तो होता है मेसोफेलिंग्स, ठीक है, मेसो ओवेरियम और मेसोमेट्रियम, ठीक है। आपको फोटो तो दिख गई होगी तो आप समझ जाएंगे कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट होती है। ओके, तो अब बात करते हैं हम लोग अपनी सेकेंड वाले की, जिसको हम बोलते हैं यूट्रोवेसाइकल फोल्ड्स, ठीक है। तो अब इसमें क्या होता है कि ये देखो फोल्ड्स हैं, ये आपको फोटो में दिख रहा होगा, क्या है, it extends from the junction of the uterine body and cervix to the bladder, ठीक है। अब क्या होता है कि it creates यूट्रोवेसाइकल पाउच, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, ठीक है। तो ये जो हमने पोस्टीरियर देखा था ना सरफेस, तो क्या बनाता है ये, क्रिएट्स यूट्रोवेसाइकल पाउच, आपको दिख पा रहा है अच्छे से, ठीक है। एंड जो लास्ट है आपका that is the rectovaginal fold, तो ये क्या है, it extends from the posterior vaginal fornix to rectum, ठीक है। ये एक दोनों के बीच में फोल्ड बना देता है आपका, ठीक है, uterus और आपके रेक्टम के बीच में। तो इसमें क्या बनाता है, it creates recto uterine pouch, ठीक है, आप पिक्चर में देख पा रहे हो। तो क्या बनाता है, it creates recto uterine pouch, ठीक है। तो ये हमने अभी देख लिए आपके जो पेरिटोनियल फोल्ड्स थे वो देख लिए। अब हम बात करेंगे ट्रू लिगामेंट्स के बारे में। तो सबसे पहला उसमें से क्या आता है कि राउंड लिगामेंट, ठीक है। राउंड लिगामेंट हमने देखा था, ये वाला, ये जो ब्राउन में दिख रहा है आपको, ब्राउन वाला, ये है राउंड लिगामेंट, ठीक है। तो राउंड लिगामेंट में क्या है कि it extends from the lateral cornu, ठीक है, ऑफ द uterus. हमने देखा कहाँ से आ रहा है, इस पॉइंट से आ रहा है, ये देखो, ठीक है। तो it extends from the lateral cornu of the uterus through broad ligaments to the connective tissue of the labia major, ठीक है। And it contains nerves and lymph vessels. इसके अंदर क्या होती है, इसके अंदर नर्व्स होती हैं, लिम्फ वेसल्स होती है फ्रॉम द uterus, ठीक है। तो ये हो गया राउंड लिगामेंट। अब हम बात करेंगे आपकी ट्रांसवर्स, ठीक है, सर्वाइकल लिगामेंट, ठीक है। तो आपके जो ट्रांसवर्स सर्वाइकल लिगामेंट है इसको हम कार्डिनल लिगामेंट्स भी बोलते हैं। तो क्या आता है, it extends from the lateral pelvic wall to the supravaginal part of the cervix, ठीक है। आप देख पा रहे हैं फोटो में, And it contains uterine arteries, ठीक है। अब जो लास्ट आता है आपका दैट इज यूट्रोसैक्रल लिगामेंट। अब क्या होता है कि it extends from the anterior side of the sacrum, ठीक है, to sides of the cervical, uh, cervix and uterine body. हमने यहाँ पे देखा था यूट्रोसैक्रल, ये देखो ये वाला, ठीक है। तो ये कहता है यूट्रोसैक्रल लिगामेंट, एंड आप फोटो में भी देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या आपका यूट्रोसैक्रल लिगामेंट, ठीक है। तो ये हमने लिगामेंट्स भी यहाँ पे कवर कर लिए। एंड इसका जो लास्ट टॉपिक है हमारा that is the lymphatic drainage, वो देख लेते हैं फटाफट। अब देखो जो लिम्फेटिक ड्रेनेज है ना, हमने इसको भी डिवाइड किया है पोर्शंस के हिसाब से। आपका जो अपर पोर्शन है, मिडल पोर्शन और आपका लोअर पोर्शन। तो जो आपका अपर पोर्शन है, ठीक है, अब इस अपर पोर्शन में क्या होता है कि आपके जो फंडस हैं एंड आपका जो सुपीरियर यूट्राइन बॉडी है, फंडस और सुपीरियर यूट्राइन बॉडी है और जो आपका कॉर्नू है, ठीक है, ये अपर पोर्शन में आते हैं। तो जो फंडस एंड जो आपका सुपीरियर यूट्राइन बॉडी है, ठीक है, इसका ड्रेनेज कहाँ पे हो रहा है, किस किस पे हो रहा है, आर्टिक, ठीक है, लिम्फ नोड पे, आर्टिक लिम्फ नोड पे इसका ड्रेनेज हो रहा है। और जो आपका कॉर्नू है, ठीक है, आपको मैंने बताया था कहाँ पे होता है, तो इसका कहाँ पे ड्रेनेज हो रहा है, सुपीर, सुप, sorry, superficial inguinal lymph node, ठीक है। एंड जो मिडल पोर्शन है, आपकी जो यूट्राइन बॉडी है मिडल, ठीक है, वो उस पर, वो उसका ड्रेनेज कहाँ पे हो रहा है, उसका ड्रेनेज हो रहा है एक्सटर्नल इलियक नोड में। क्लियर होगी बात। एंड जो आपका लास्ट पार्ट है, आपका लोअर पोर्शन है, दैट इज द cervix, तो इसका तीन, तीनों में ड्रेनेज हो रहा है, आपके इंटरनल इलियक नोड, आपके एक्सटर्नल इलियक नोड और आपका जो सेक्रल नोड है, ठीक है, आपको फोटोज़ में दिख रहा होगा। तो इस, इन तीनों में ड्रेनेज कहाँ, आ, किसका हो रहा है, आपका लोअर पोर्शन का, दैट इज cervix का ड्रेनेज इन तीनों में हो रहा है। तो ये आपका लिम्फेटिक ड्रेनेज भी कवर होता है एंड इस वे में, ठीक है, हमने ये पूरा पेज जो आपका uterus का है ये हमने कवर कर लिया अच्छे से। एंड, uh, देखो अब वीडियो आप देख देख के आप, uh, ऐसे ही बना दोगे ना तो आपके लिए याद करने में फिर जब रिवाइज़ करोगे आप, uh, एग्ज़ाम से पहले या एग्ज़ाम के समय, तो आपको बहुत चीज़ें याद रहेंगी और एक आपको पैटर्न में याद रहेंगी कि आपको एग्ज़ाम में लिखना भी तो किस फॉर्म में लिखना आपको, ठीक है, ताकि आपके हर एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट सब कवर हो जाए अच्छे से। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा वीडियो, आपको समझ आया होगा एंड आपके कुछ हेल्प आया होगा ये वीडियो, तो प्लीज़ लाइक करना एंड, uh, subscribe भी कर लो। एंड क्योंकि हम, आपको अच्छा लगता है तो आप subscribe करना भूल जाते हो, तो नीचे एक रेड बटन है subscribe का, वहाँ पे दबा के उसको, और जो एक बेल आइकन होता है उसे भी क्लिक कर देना ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.